जय श्री राम। दोस्तों, आपको पता है YouTube पे ऐसे कौन से क्रिएटर्स हैं जो ग्रो नहीं कर पाते हैं? आज की इस वीडियो में हम लोग उसी बारे में बात करने वाले हैं। मुझको Instagram में बहुत सारे मेरे भाई बहन के डीएम्स आते हैं और मैं सबसे बात करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि सबको रिप्लाई दूँ और सबसे बात भी करता हूँ। तो कई मेरे भाई बहन जो मैसेज करते हैं मुझको बोलते हैं कि मेरे दो चैनल हैं, तीन चैनल हैं, मैं इस पर भी काम कर रहा हूँ, इस पर भी काम कर रहा हूँ। तो मैं उनको बोलता हूँ कि यार किसी एक चीज़ को पकड़ के चलो। सबसे पहले सबसे पहले आपको एग्जाम्पल मैं देता हूँ। देखो, जितने भी बड़े बड़े क्रिएटर्स हैं उन्होंने पहले अपना एक चैनल ग्रो किया, ना कि साइड बाय साइड दूसरा चैनल चलाया है। उन्होंने पहले अपना एक चैनल ग्रो किया, उसके बाद दूसरा चैनल खोला है, एक जगह फेस वैल्यू बनी है, उसके बाद यहाँ पे ऑडियंस शिफ्ट हुई है, यहाँ से शिफ्ट हुई है। लेकिन शुरुआत में आपको कोई नहीं जानता है। आपकी असल में गलती भी नहीं है, आप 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 हड़बड़ा रहे हो, लेकिन आप हड़बड़ा रहे हो, आपको लग रहा है कि जल्दी जल्दी मुझको व्यूज़ मिल जाएं, जल्दी सब्सक्राइबर्स आ जाएं और मैं अच्छे खासे पैसे कमाने लगूं। तो जल्दी नहीं होता है कुछ। जितने भी बड़े क्रिएटर्स ग्रो हुए हैं उसके बाद ही उन्होंने अपना चैनल खोला है। अभी आपको कोई जानता नहीं है, आप अभी से ही अगर अपना दो चैनल खोलोगे, तीन चैनल खोलोगे तो टाइम कैसे दे पाओगे यार। कभी भी आप एक नाव पे सवार होके अच्छे से लॉन्ग डिस्टेंस पे ट्रैवल कर सकते हो। दो नाव पे अगर पैर रखोगे तो डगमगा के बीच ही में गिर जाओगे, घुस जाओगे समुद्र के अंदर। ज़्यादा दूर तक अगर चलना है तो एक नाव में बैठ के चलना पड़ेगा। तो पहले तो एक चैनल पे काम कीजिए। दूसरी बात कि गलतियां जो करते हैं आजकल जो क्रिएटर्स वीडियो बना के बता रहे हैं ना कि आप शॉर्ट्स डालो, शॉर्ट्स से आपका आपको व्यूज़ मिलेंगे। यार शॉर्ट्स से आपको व्यूज़ तो मिल जाएंगे, शॉर्ट्स से आपको सब्सक्राइबर्स तो मिल जाएंगे, लेकिन वो केवल गिनती के रहेंगे। आपको बड़े बड़े क्रिएटर्स बना के वीडियो बता देते हैं, भटका देते हैं, आप भटक जाते हो। नए नए में आपको पता नहीं होता है, सिर्फ आपको चाहिए कैसे भी व्यूज़ आएँ, कैसे भी सब्सक्राइबर्स मिले, हमको तो बस उसी से मतलब है। लेकिन अगर शॉर्ट्स देख के कोई आपके चैनल को सब्सक्राइब करता है तो आपकी लॉन्ग वीडियो वो देखेगा नहीं, ये फैक्ट है। शॉर्ट्स वीडियो तो आप बनाइए ही नहीं, ये बेवकूफ़ बनाने के लिए यूट्यूब का अपडेट है हम सभी क्रिएटर्स को। अगर शॉर्ट्स वीडियो बनाओगे तो आप केवल लोगों को एंटरटेन करोगे, लोग आएंगे, एंटरटेन होंगे, चले जाएंगे। लॉन्ग वीडियो आप अपलोड करोगे, लोग देखेंगे नहीं, पैसे ही नहीं कमा पाओगे आप। ये चीज़ है, ये गलती कर रहे हैं, ये मेन गलती है, बहुत सारे क्रिएटर्स कर रहे हैं। अगली गलती है कि आप अपने चैनल बना के अपने चैनल पे इर्रेगुलर हो जाते हो। कभी दो दिन में वीडियो अपलोड करते हो, कभी तीन दिन में करते हो, कभी चार दिन में करते हो, कभी छः दिन में करते हो, कभी एक महीने गायब हो जाते हो। तो ऐसा आपको अपने चैनल पे नहीं करना है, रेगुलर काम करना है, है ना। जितना ज़्यादा आप रेगुलर रहोगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट, क्योंकि आज के समय में बहुत सारे क्रिएटर्स जो डेली काम कर रहे हैं। अगर आप डेली अपने ऑडियंस के सामने नहीं आओगे तो जो डेली काम कर रहे हैं लोग उसको देखना पसंद करने लगेंगे। आप अगर किसी शॉप में जा रहे हो, उस शॉप में अगर कोई आप सामान के लिए गए, वो सामान नहीं मिला तो आप दूसरी शॉप में जाओगे ना, क्योंकि यार उसकी शॉप में सामान ही नहीं रहता, यहीं चलो। अब वो डेली सामान दे रहा है तो डेली आप उसके पास जाओगे। और एक बार आज किसी के किसी के लिए एक बार उठ गया ना मन तो दोबारा आदमी उसके पास नहीं जाता है। तो किसी का मन आपसे ना उठ पाए, डेली वीडियो डालो ताकि लोग आपको देखते रहें। डेली मतलब जितना आपके लिए पॉसिबल हो, पर डे अगर पॉसिबल हो तो पर डे डाल दीजिए, नहीं पॉसिबल है तो दो दिन में, तीन दिन में, जैसे भी आपको वीडियो डालना है वैसे वीडियो आपको डाल लिए। और सबसे मेन बात की कैटेगरी, अगला पॉइंट है कैटेगरी आपको डिसाइड करना है कि किस कैटेगरी में हमारा चैनल है। नीश, आपके चैनल का एक नीश होना बहुत ज़रूरी है। अलग अलग कैटेगरी में मान के चलिए आपका गेमिंग का कैटेगरी है, गेमिंग पे आप ऐसे यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस बनाने लगे तो लोग देखेंगे नहीं। अगर कुकिंग वीडियो है, कुकिंग पे गेमिंग का वीडियो डाल दोगे तो लोग देखेंगे नहीं। सिंगिंग चैनल है तो सिंगिंग पे अगर व्लॉग डाल दोगे तो लोग देखेंगे नहीं। जो कैटेगरी है आपको वही वीडियो डालनी पड़ेगी उस टॉपिक पे, उस कैटेगरी में। अलग अलग टॉपिक है ना, जो भी कैटेगरी है, मान लो व्लॉग है तो व्लॉग में अलग अलग कैटेगरी की व्लॉग तो खैर बेकार ही है, उस पर तो कुछ भी आप मतलब अपना लाइफ दिखा सकते हो बस, को, कोई भी वीडियो डाल सकते हो अपनी लाइफ से रिलेटेड। उसमें भी ऐसा नहीं कि व्लॉग में कुछ भी मतलब कुछ भी वीडियो डाल दोगे यूट्यूब रिलेटेड बात करने, यूट्यूब का अपडेट आया, अपनी लाइफ दिखा सकते हैं केवल आप उसमें, कहीं घूमने जा रहे हैं वो दिखा सकते हैं। ऐसी सिटिंग वीडियोस है तो उसमें सिटिंग वीडियोस बना सकते हो, यूट्यूब का अपडेट बता सकते हो। इसमें व्लॉग भी आप एक चोट डाल सकते हो, लेकिन व्लॉग नहीं डालिए, यूट्यूब से रिलेटेड बातें ही करनी पड़ेंगी, सिटिंग वीडियोस ही बनानी पड़ेंगी, क्योंकि लोग उस लिए ही आ रहे हैं। अब सिटिंग वीडियोस है, इसमें आप कुकिंग का वीडियो नहीं दिखा सकते, तो कैटेगरी भी डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है अपने चैनल की। तो ये तीन चार गलतियां हैं जो एज अ बिगिनर आप लोग कर देते हैं और उसके बाद आपका चैनल डूब जाता है। फिर आपको लगता है कि यार मैंने तो सब कुछ किया लेकिन बावजूद इसके मेरा चैनल नहीं चल पाया। तो गलती आप ही किए थे दोस्त, जिसकी वजह से खामियाजा आप ही को भुगतना पड़ेगा, आपके परिवार को भुगतना पड़ेगा और किसी को नहीं भुगतना है, आप ही भुगतेंगे। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, सारी चीज़ें समझ में आ पाई होंगी। तो ये गलतियां आप नहीं कीजिएगा, तभी आपका चैनल ग्रो होगा। यूट्यूब कैसे वर्क करता है, कैसे नहीं, है ना, कैसे वीडियो वायरल होती हैं, कब आपको हर वीडियो अपलोड करना चाहिए, क्या है सही टाइमिंग, सारी चीज़ें मैंने अपनी वीडियो में बात की हूँ। और जैसी बात मैं कर रहा हूँ पूरे यूट्यूब पे सीना ठोक के दावे के साथ बोल सकता हूँ, ऐसी बात कोई नहीं कर रहा है। बस आप एक बार बाकी सब क्रिएटर्स को देखते हो ना, मेरे को एक बार मौका दो आप सुनने का, एक बार आपने अगर मेरे को सुन लिया ना तो सुनते ही रह जाओगे। ऐसी बात यूट्यूब पे कोई नहीं कर रहा है, सारे क्रिएटर्स आपको यूट्यूब पे केवल भटका रहे हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट का लिंक है, उन प्लेलिस्ट की वीडियोस को आप एक एक मतलब हर वीडियो को एक एक बार ज़रूर देखें। ऐसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी। फाइव स्टार रेटिंग्स आपने दी हैं, चैनल आपका पक्का ग्रो हो जाएगा यार, पक्का। ऐसे ऐसे आपके पॉजिटिव कमेंट्स आ रहे हैं वीडियो के नीचे की, पढ़ के मेरे को मज़ा आ जाता है। क्यों आ रहे हैं कमेंट्स आपके? क्योंकि वो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। आप ज़रूर चेक कीजिए, ज़रूर एक बार देखिए, मौका दीजिए एक बार मुझको भी सुनने का। Thank you video देखने के लिए। अगर यूट्यूबर बनना चाहते हो ना तो ज़रूर देखो वो वीडियो। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। श्री सीताराम। अयो गर्मी कितनी ज़्यादा होती है यार, पसीना देख रहे हो, ये टपकेगा, पता नहीं है आपको दिख पा रहा होगा कि नहीं, थोड़ा पास ले जाता हूँ, ये देखिए <laughs> इतना ज़्यादा पसीना हो रहा है। चुक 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 चुक, सुबह का टाइम है, चिड़िया चहकने लगती है। चलिए जी, समाप्त समाप्त।